Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज स्टूडेंट यहाँ पे हम you know हमारा लास्ट सेशन यहाँ पे डिस्कस करेंगे 2018 का पीवाईक्यू का, राइट। जो हमारा 2018 में punjab civil services का पेपर हुआ था उसका ये लास्ट सेशन है स्टूडेंट। ऑलमोस्ट हम सारे क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं बहुत ही लेबोरेटरी फॉर्म में। I think so कि इतना सारा पीवाईक्यू के ऊपर डिस्कशन नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो बहुत सारे डिटेल फॉर्म में हमने यहाँ पे किया। मतलब ये सेशन ऐसे हैं स्टूडेंट, जिस भी स्टूडेंट ने ये सेशंस मेरे अटेम्प्ट किए होंगे, राइट, जिन्होंने भी देखा होगा, ठीक है, जिन्होंने भी कंटिन्यू मुझे फॉलो कर रहे हैं, मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ स्टूडेंट उनके पीवाईक्यू बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। बहुत बच्चे कहेंगे कि मैम क्या फ़ायदा है पीवाईक्यू का, वो तो पहले ही आ चुके हैं, अब दोबारा से तो नहीं आएंगे। हाँ बिल्कुल नहीं आएंगे, ठीक है। बट हाँ एक बात है, अगर आपको एग्ज़ाम को समझना है, ठीक है, तो उसके लिए स्टूडेंट कुछ नहीं है। आप ये सोचोगे कि मैं किसी टीचर के थ्रू समझ लूँ, मैं टॉपर से समझ लूँ, या फलाना फलाना मेरा पीसीएस ऑफिसर है मैं उससे पेपर को समझ लूँ, तो आप नहीं समझ सकते। वो आपको अपनी जॉब के बारे में बता सकता है, पेपर के बारे में नहीं बता सकता। तो पेपर को जानने का तरीका या पेपर में क्या पूछा जाएगा, किस तरीके का पेपर आएगा, डिफ़िकल्ट आएगा, आसान आएगा, पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन पुट किए जाएंगे, एनालिटिकल बेस्ड क्वेश्चन होंगे, फैक्ट वाइज होंगे, कैसे करंट अफेयर्स आएंगे, पंजाब पीसीएस कौन कौन से एक और एरियाज़ हैं जहां से वो कंटिन्यू क्वेश्चन पुट कर रहा है, राइट। तो पेपर क्लियर करने का अगर आपको थोड़ा बहुत अगर कहीं से आइडिया लगेगा तो वो आपको पीवाईक्यू से लगेगा, ठीक है। पेपर में क्या पढ़ना है ये आपको सिलेबस बताएगा, ठीक है, लेकिन पेपर में किस तरीके से पूछा जाएगा ये आपको पीवाईक्यू बताता है। तो मैं तो पीवाईक्यू को एक तरीके का मिरर मानती हूँ स्टूडेंट। जैसे मिरर आपको अपनी इमेज दिखाता है, बिल्कुल पीवाईक्यू आपको एक तरीके की पेपर की इमेज दिखाता है कि हाँ जी पेपर कैसा आ रहा है एक्चुअल में, क्योंकि उससे आपको एक अच्छा खासा आइडिया लग जाता है। जब आप कंटिन्यू इतनी डिटेल फॉर्म में you know PYQ कर लेते हो, उससे स्टूडेंट आपको वो आइडिया देता है कि हाँ जी पेपर में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं लगातार, ठीक है जी, कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ें नहीं इंपॉर्टेंट है, ये यहीं से पता चलता है। ओके स्टूडेंट, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा एटी सेवन्थ नंबर तक क्वेश्चन हो चुका है। हमारा एटी सेवन्थ हमारा लास्ट the story of Vidaha Madhav से रिलेटेड क्वेश्चन था जिसका आंसर यजुर्वेद था, ये हम डन है हमारा। और अब हम करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पे है स्टूडेंट, मेरे साथ साथ क्वेश्चन को पढ़ना है एंड then answer it. तो क्वेश्चन पढ़िए, कहता है consider the following statements, consider the following statements, one second.
हाँ अब देखो कहता है consider the following statements about the agrarian system. Agrarian system पे क्वेश्चन है अंडर द दिल्ली सुल्तानी, इसका मतलब मिडिवल हिस्ट्री का क्वेश्चन है, मिडिवल हिस्ट्री का क्वेश्चन है स्टूडेंट। अच्छा ये पता चल गया मिडिवल हिस्ट्री का क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन देखते हैं, एग्रेरियन सिस्टम के बारे में पूछा है दिल्ली सुल्तान और मुगल एम्पायर के टाइम पे। तो पहला ऑप्शन कहता है Alauddin Khilji imposed taxes called Charai and Ghari. दूसरा ऑप्शन कहता है Muhammad bin Tughlaq imposed additional cesses called abwabs on the peasants. Third option कहता है स्टूडेंट हमारा, कहता है under the Akbar Dahsala system of land revenue existed. Fourth option कहता है Jahangir introduce the Nasik system of assessment. अब इसमें से इसने स्टूडेंट करेक्ट ऑप्शन पूछा है आपसे। ऑप्शन पढ़ लिए, ध्यान से पढ़ लिए, फिर से एक बार पढ़ लो बच्चे। मैं फिर से स्क्रीन इस तरीके से स्क्रॉल डाउन कर देती हूँ नीचे की तरफ। हाँ जी पढ़ लीजिए बच्चे, पढ़िए आप स्टेटमेंट को पढ़िए, स्टेटमेंट को पढ़िए बच्चे। डन है, ठीक है। अब आप देखिए, अच्छा अब आते हैं स्टूडेंट हम अपने ऑप्शंस पे। ऑप्शन आपके सामने है स्टूडेंट, अब आप ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। हाँ जी ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए बच्चे। हाँ जी तो क्वेश्चन पढ़ो, तो इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा स्टूडेंट बी, बी इसका करेक्ट ऑप्शन। देखिए कैसे, देखिए सबसे पहले तो स्टूडेंट जो जहांगीर थे उन्होंने नासिक सिस्टम इंट्रोड्यूस नहीं किया था, ये बात आप फैक्ट याद रखिए, ठीक है। नासिक सिस्टम उन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं किया था student. Under Akbar Dahsala system and land revenue existed, बिल्कुल था, बिल्कुल था। वन थर्ड लैंड जो थी, ठीक है, लैंड रेवेन्यू शेयर किया जाता था, ठीक है। और इसके अंडर इवन अकबर के टाइम पे तो बहुत अच्छे से लैंड का असेसमेंट भी किया गया अकॉर्डिंग टू लैंड्स प्रोडक्टिविटी, उपजाऊ, ठीक है, बंजर ज़मीन, ठीक है। तो you know according to productivity की साल में कितनी बार उसमें से you know farmer जो है वो फसल उगा रहा है, कितनी फसल उगा रहा है उस हिसाब से, ठीक है। अच्छा जो हमारे मोहम्मद बिन तुगलक थे उन्होंने एडिशनल सेस जो है वो किया था अबवाब करके पीसेंट्स के ऊपर। दूसरा अलाउद्दीन खिलजी ने भी इम्पोज किया था टैक्सेस कॉल्ड चराई एंड घारे, ठीक है जी, ओके ओके। तो हमारा यहाँ पे बी ऑप्शन यहाँ पे क्या बनेगा, करेक्ट बनेगा। तो इसी के साथ स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 89 पे आइए आप, ठीक है, क्योंकि पहले वाला क्वेश्चन ना हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, ऑलरेडी हमने काफ़ी सिस्टम पढ़े हैं उसके बारे में, ठीक है, तो अभी उस पर ज़्यादा नहीं हम वो करेंगे, ठीक है, ओके। तो 89 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए।
हाँ जी, कहता who among the following was the French explorer who visited the court of emperor Shahjahan and left detail account of Takht Taus peacock throne. ठीक है, कौन से ऐसा फ्रेंच एक्सप्लोरर था स्टूडेंट जिसने विजिट किया, किसका कोर्ट विजिट किया था? शाहजहाँ का। ठीक है, और बहुत ही डिटेल वे में उसने you know explanation दी किसके बारे में, तख्त ताउस पीकॉक थ्रोन के बारे में। तो कौन थे आपको उसके बारे में बताना है। 89 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट, क्या करेक्ट है इसका आंसर? आप सबको पता होगा स्टूडेंट, जिसने भी हिस्ट्री पढ़ी होगी, ठीक है, हिस्ट्री पढ़ी होगी स्टूडेंट, एंशिएंट मिडिवल, ठीक है, मिडिवल हिस्ट्री पढ़ी होगी जिसने, उसको ये आंसर पता है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है स्टूडेंट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है फर्स्ट जैन बैप्टिस्ट टेवरनियर, टेवरनेरियर। ठीक है जी, okay. Eighteen, eight, ninety number question पढ़ते हैं स्टूडेंट, पढ़िए बच्चे। कहता है which of the following was popularly known as the fire brand of South India. Popularly known है स्टूडेंट किसके लिए fire brand of South India, बताइए कौन है भाई? हाँ जी बताइए, fire brand of South India बोला जाता है उसको, कौन है? एस सत्यमूर्ति। फैक्ट है स्टूडेंट, एस सत्यमूर्ति। सी स्टूडेंट, मैंने बहुत बार बोला है स्टूडेंट, ऐसे क्वेश्चन या तो आते हैं या बिल्कुल नहीं आते, तो ऐसे क्वेश्चन या तो अटेम्प्ट कीजिए मत, ठीक है, और टाइम वेस्ट तो बिल्कुल मत कीजिए। सी यार स्टूडेंट, पी वाई क्यू पढ़ के ना तभी ये सब चीज़ों का ना अंदाज़ा हमें तभी पता चलता है, अंदाज़ा लगता है कि किस क्वेश्चन पे टाइम लगाना है, किस क्वेश्चन पे टाइम नहीं लगाना है। टाइम का वहीं से आइडिया लगता है और आपका बहुत सारा टाइम सेव हो जाता है स्टूडेंट, जो लास्ट में ना आपको बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रोल प्ले करता है वो टाइम आपका, क्योंकि उसमें ना आप बहुत अच्छे से माइंड लगा के आप ऐसे क्वेश्चन को कर ले जाते हो जिन जिन क्वेश्चंस को बाकी स्टूडेंट ने छोड़ा होता है। जब आप ऐसे क्वेश्चंस करते हो ना स्टूडेंट, तो आपको मिलती है एज, बट जब टाइम ही नहीं बचेगा फिर क्या दिमाग लगाओगे। आपने बहुत बार देखा होगा, जैसे मान लो आप पेपर दे के आए, ठीक है, अब घर पे आके बैठते हो, फिर आप बोलते हो कि अरे ये क्वेश्चन भी मुझे आता था, तो ये भी आता था यार, ये मैं कर सकता था, ओहो मैंने क्यों छोड़ दिया उस टाइम पे, यार मुझे याद ही नहीं आया उस टाइम। एक्चुअल में प्रॉब्लम ये थी कि उस टाइम पे याद ना आना, ये सबका एक नेचुरल फिनोमेना है, सबका, सबके साथ होती है ये। बट अगर आपके पास टाइम होता लास्ट में तो आप उस क्वेश्चन पे ध्यान दे लेते कि यार ये क्वेश्चन जो है वो मैंने पहले ही नहीं किया, अब इस पे मैं थोड़ा ठंडे दिमाग से काम होकर मैं इसके बारे में सोचता हूँ, और फिर आप उसका आंसर कराते हो और वहीं से आपको एज मिल जाती है। और ऐसे क्वेश्चंस के टाइम बचते हैं यहीं से।
मान लो ये क्वेश्चन आया, कोई बच्चा है उसने थोड़ा बहुत राधा कृष्ण, ई रामास्वामी नाइकर, कस्तूरी रंगा अय्यर के बारे में कुछ पढ़ रखा है, बच्चा क्या करेगा, इस पे सोचने बैठ जाएगा कि यार ये मैंने पढ़ा हुआ है, कहीं यही बंदा तो नहीं है जिसको fire brand of South India कहते हैं। अरे यार मैंने राधा कृष्णन के बारे में पढ़ रखा है, राधा कृष्णन हो सकते हैं fire brand of South India. आपने पढ़ा है डेफिनेटली, आपने इसके बारे में पढ़ा है, आपने इसके बारे में भी पढ़ रखा है, हो सकता है आपने किसी बुक के अंदर किसी करंट अफेयर में कस्तूरी रंगा अय्यर के बारे में भी थोड़ा बहुत पढ़ लिया, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो fire brand of South India है। भाई फोर्थ ऑप्शन फैक्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, ये सीधी बात है, फैक्ट है, देखने से पता चल रहा है। यहाँ इमोशनल होने का कोई मतलब नहीं बनता। आपको आता है आता है, नहीं आता है जाने दो, सीधी बात, ठीक है। टाइम वेस्ट मत करो ऐसे क्वेश्चंस पे। तो that's why option हमारा डी हो गया, ठीक है जी, ओके ओके, हाँ ठीक है जी। चलो, जो बातें स्टूडेंट मैं बोलती हूँ ना स्टूडेंट, उनको आप अपने जहन में रखा करो कि हाँ जी मैम ने क्या बोला है, ठीक है, और उसको किस तरीके से मुझे अपने पेपर में you know follow करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 91 नंबर क्वेश्चन कहता है Who is the current president of FIFA, the Federation International Football Association? See here student, ये उस टाइम का करंट न्यूज है, करंट न्यूज है स्टूडेंट स्पोर्ट्स का। और इससे एक बात और भी पता चलती, अब तक आपने देखो 2013 का पेपर कर लिया हमने, दो हज़ार, अ, अ, 2015 का कर लिया, 2018 भी आज हम ख़त्म कर देंगे। इससे आपको एक चीज़ आइडिया लग रही होगी स्टूडेंट, वो ये लग रही होगी कि स्पोर्ट्स जो है वहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, जो स्पोर्ट्स है ना वहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। और स्पोर्ट्स करने का मैं आपको ना एक सीधा तरीका बताती हूँ स्टूडेंट, अगर आप न्यूज़पेपर फॉलो करते हो तो एक बात याद रखो स्टूडेंट, जो न्यूज़पेपर होता है उसके लास्ट में हमारी स्पोर्ट्स न्यूज़ दी होती है। ये कहीं से भी कर लो, मैं नहीं कहती आपको इंडियन एक्सप्रेस से करो, आपका रीजनल न्यूज़पेपर आता है ना उसमें भी स्पोर्ट्स की न्यूज़ आती है। उसमें स्टूडेंट आप 3-4 न्यूज़ पे ध्यान दो। पहला, कोई ओलंपिक हुआ आपके, उसमें कोई गोल्ड जीता है, फिर चाहे पैरा ओलंपिक हो, ठीक है, चाहे फिर दूसरा हो, गोल्ड है, ठीक है, उन उनके नाम, कोई लेडी कोई विमेन, ठीक है, जिन्होंने पहली बार किसी में गोल्ड जीता, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई ऐसा स्पोर्ट्स स्टूडेंट जिसमें इंडियन टीम ने पहली बार पार्टिसिपेट किया, that is very important, that is very important.
ठीक है। अच्छा, फिर आपको ये तो पता ही होना चाहिए क्रिकेट एसोसिएशन का चेयरपर्सन कौन है, फुटबॉल का कौन है, जो इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट प्ले हमारे यू नो है, टेनिस में कौन कौन है, ठीक है, सॉरी टेनिस का नहीं, हमारा हॉकी का, हॉकी का पता होना चाहिए आपको। तो ये तीन चार स्पोर्ट्स हैं जो स्टूडेंट न्यूज़ में रहते हैं। अच्छा, अब मेरे से बोलोगे कि मैम रोज़ ही आते हैं तो क्या करें, रोज़ ही ऐसे बैठ के लिखना शुरू कर दें? नहीं बच्चे, सिर्फ इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट टर्म्स को, सिर्फ और सिर्फ इम्पॉर्टेंट टर्म्स और फैक्ट्स को, नाम, प्लेयर, गोल्ड किसने जीता, एक नोटबुक लगाइए, छोटी डायरी टाइप नहीं होती वो वाली नोटबुक लगाओ और उस पर आप नोट करते जाओ फैक्ट। पाँच मिनट लगते हैं हार्डली, दस मिनट लगा लो। वो नोटबुक आप पेपर में पढ़ के जाओ स्टूडेंट, अगर तो आ जाए वेल एंड गुड, ना आए तो सोच लेना स्टूडेंट, ना आपको आता है ना किसी और को आता है। ओके, कॉन्फिडेंस लो नहीं करना अपना वहाँ पे बैठ के पेपर में, मुझे नहीं आता, सबको आता होगा, ये नहीं आता भाई, कोई नहीं पढ़ के गया। क्योंकि अगर आपने एक नोटबुक रेडी कर ली है, आप डेली बेसिस पे नोट कर रहे हो, आपसे ज़्यादा तैयारी कोई नहीं करके गया। ठीक है, you are very serious aspirant, don't worry. अपने ऊपर कभी कॉन्फिडेंस लूज मत करो स्टूडेंट, ठीक है, कभी मत करो। अपना कॉन्फिडेंस हमेशा बना के रखो लास्ट तक, ठीक है जी। तो कौन है भाई इसका? ऑब्वियसली ये तब का क्वेश्चन है स्टूडेंट 2018 का, अब तो इसका कोई रेलिवेंट भी नहीं है, रेलिवेंसी नहीं है इस क्वेश्चन की, ठीक है जी। हाँ जी, इसका आंसर है स्टूडेंट हमारा बी, यानी इन्फेंटिनो करके है। ओके, 92 पे चलते हैं, अटेम्प्ट करो। कहता है which of the following Punjabi writer, Punjabi writer पे क्वेश्चन है स्टूडेंट, पंजाब जीके का क्वेश्चन है। Punjabi writer have been awarded with the prestigious Jnanpith award. Jnanpith award जिनको मिला है उसके बारे में इनसे क्वेश्चन पुट किया आपको, ठीक है। तो पहला कहते हैं गुरदयाल सिंह, अमृता प्रीतम, सुरजीत पत्तर, जसवंत कनवाल। आंसर कीजिए। हाँ जी, करेक्ट सीक्वेंस बतानी है आपको, बताइए जी, ये पता होना चाहिए ऐसे क्वेश्चन आपको डेफिनेटली पता होने चाहिए। इसका करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट सी, वन एंड टू, वन एंड टू। इसका मतलब कौन कौन बनेगा हमारे? गुरदयाल सिंह और अमृता प्रीतम को ज्ञानपीठ अवार्ड मिला स्टूडेंट, ये हमारे पंजाबी राइटर्स हैं। ओके जी, 93 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट की।
93 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। कहता चुनकर आ हमें हिलाती दर गुजहात, हलाल अस्त बर्दन भी शमशेर दस्त। This verse is a part of which work by Guru Gobind Singh ji. बहुत फेमस है स्टूडेंट, ये जो ये जो शब्द है ये बहुत ही फेमस है, गुरु गोबिंद सिंह जी ने बोले थे, चुनकर आज हमें हिलाते दर गुजहात, ठीक है, हल हल अस बर्दन भी शमशेर दस्त। This verse is the part of work of Guru Gobind Singh ji, that is our Zafarnama. Here student, जब गुरु गोबिंद सिंह जी you know Anandpur Sahib छोड़ देते हैं, आनंदपुर साहिब का किला, और फिर वो नांदेड़ चले जाते हैं महाराष्ट्र के अंदर, राइट। और उससे पहले स्टूडेंट जब गुरु गोबिंद सिंह जब गुरु गोबिंद सिंह जी you know सारी वॉर्स जो हैं वो जीत जाते हैं, और फिर औरंगजेब को वो लास्ट में एक एक यू नो लेटर लिखते हैं, ठीक है, जिसका नाम होता है जफरनामा, ठीक है, जिसमें वो औरंगजेब को ये बताते हैं कि मॉरली तुम्हारी हार हुई है, ठीक है, तुम्हें लग रहा होगा कि तुम वॉर जीत गए हो, मुझे तुमने तुमने मेरे को किले से बाहर निकाल दिया, बट मॉरल तौर पे तुम क्या हो, तुम हार चुके हो, इथिकली तुम हार चुके हो बिल्कुल, ठीक है। और ऐसा माना भी जाता है एंड आफ्टर दैट औरंगजेब की थोड़े टाइम बाद डेथ भी हो जाती है, ठीक है। तो औरंगजेब को ये जफरनामा लिखा जाता है, ठीक है, जिसमें गुरु गोबिंद सिंह जी उसके जिस तरीके से धोखे से गुरु गोबिंद सिंह जी को किले से वो बाहर करते हैं, राइट, और जिस तरीके से उसकी उनकी पूरी फैमिली को सेक्रीफाइस कर दिया जाता है, ठीक है, उनके चारों बेटों को शहीद कर दिया जाता है, माटियाड़ कर दिया जाता है, ठीक है। तो तब गुरु गोबिंद सिंह जी जफरनामा लिखते हैं, ठीक है। और ये एक मॉरल वैल्यूज़ के ऊपर क्वेश्चन होता है, ठीक है, कि आप मॉरली जो है you are very incorrect person, ठीक है, तो दैट इज जफरनामा, ठीक है, ओके। 94 नंबर क्वेश्चन की 94, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट लिखिए, बताइए यहाँ पे, by Pitt's India Act the members of the Governor General's Council was reduced to 3, ठीक है। पहला वो कहते हैं, कहता है द पिट्स इंडिया एक्ट जो था, ठीक है, जो nineteen ninety, nineteen seventy four three में आया था स्टूडेंट, ठीक है, 4 में, ठीक है, the members of the Governor General's Council was reduced to 3। पहला ये बोलता है कि जब पिट्स इंडिया एक्ट आया उस टाइम पे जो मेंबर थे हमारे गवर्नर जनरल काउंसिल के, उसको रिड्यूस करके 3 कर दिया गया। फिर दूसरी स्टेटमेंट कहता है, कहता है Pitt's India Act abolish the monopoly of the company's Indian trade. कहता है वो मोनोपोली को ख़त्म कर देता है जो कंपनी का, जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड कर रही थी, इंडियन ट्रेड कर रही थी जो भी, ठीक है। फिर वो थर्ड स्टेटमेंट में कहता है, कहता है by the Pitt's India Act through a supplementary act the Governor General was empowered to hold the office of the Commander in Chief in special cases. कहता है स्पेशल केसेस में कमांडर इन चीफ जो है वो क्या होगा, एम्पावर्ड होगा कि वो ऑफिस को होल्ड करे, ठीक है, स्पेशल केस के अंदर, ठीक है। अब आप मेरे को इसका करेक्ट ऑप्शन बताइए स्टूडेंट, आपके सामने है। हाँ जी बताइए, बताइए स्टूडेंट। 94 नंबर क्वेश्चन है। आई होप कि आपने सारी स्टेटमेंट्स पढ़ ली होंगी। अब पढ़िए, आप पढ़ ली, अब अटेम्प्ट करो। तो करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट इसका हमारा one and three, one and three. पहला और तीसरा हमारा करेक्ट है, बाकी सब गलत है। क्या है देखो, थर्ड कहता है by Pitt's India Act through supplementary act, हाँ ये स्पेशल केसेस के अंदर उसको एम्पावर करने की पावर थी। दूसरा Pitt's India Act abolish the monopoly, नहीं नहीं ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत है स्टूडेंट, मोनोपोली तो ख़त्म नहीं की थी उसके अंदर। हाँ रिड्यूस टू टू थ्री, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है जी। ओके बच्चा, मूव करते हैं 95 पे। हाँ जी, हाँ जी, क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। While watching three dimensional picture we, we need to wear what? कहता है जब हम थ्री डायमेंशनल पिक्चर देखते हैं, कहते हैं ना थ्री डी मूवी देख कर आते हैं, है ना, तो उस टाइम पे देखो आपको वो ग्लास देते हैं, राइट, यस और नो, ग्लास देते हैं वो आपको पहनने के लिए। तो वो पूछ रहा है, कहता है while watching three three dimensional picture we need to wear what, क्या वियर करने पड़ते हैं आपको बताइए? आपको वियर करने पड़ते हैं पोलरॉइड ग्लासेस। क्या वियर करने पड़ते हैं student? Polaroid glasses. Polaroid glasses आपको वियर करने पड़ते हैं स्टूडेंट, कब? जब आप थ्री डायमेंशनल पिक्चर जब आप देखते हो। ओके, 96 नंबर क्वेश्चन पढ़िए, ठीक है। कहता है when water is heated from zero degree Celsius to ten degree Celsius how does its volume change. जब आप वाटर को गर्म, जीरो डिग्री पे तो ऑब्वियसली स्टूडेंट वो आइस ही होगा, जब आप उसको टेन डिग्री सेल्सियस तक आप उसको जब गर्म करते हो तब उसके वॉल्यूम पे क्या फ़र्क पड़ता है, बताओ क्या फ़र्क पड़ता है यार। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है हमारी साइंस, जर्नल साइंस का, बताइए। ये चारों ऑप्शन दिख रहे हैं आपको? जी अब बताइए, अब बताओ स्टूडेंट। कहता है इट शैल इंक्रीज, सबको यही लगता है इट शैल डिक्रीज। अगर इतना आसान क्वेश्चन तो वो कभी नहीं पूछता आपसे कि वो डिक्रीज होता है या इंक्रीज होता है। अच्छा, फिर कहता है it shall first increase then decrease. फिर डी ऑप्शन कहता है it shall first decrease and then increase. बताओ करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? इसका करेक्ट ऑप्शन होगा student D, it shall first decrease and increase. पहले वो डिक्रीज होता है वॉल्यूम जो है, ये स्टूडेंट वाटर का एनोमलस बिहेवियर होता है स्टूडेंट, फिर वो इंक्रीज करता है, ठीक है। इसके ऊपर कुछ खास ज़्यादा रिसर्च हुई नहीं है, ठीक है, ये उसका बिहेवियर है वाटर का, उसके बाद तो वो इंक्रीज ही करता है स्टूडेंट। 97 का आंसर कीजिए।
97 नंबर क्वेश्चन कहता according to Malthus population theory epidemics, natural calamities and war are known as what. ये सर स्टूडेंट इन्होंने पॉपुलेशन के ऊपर एक ना बहुत मतलब ऐसी थ्योरी सी दी थी, काफ़ी कंट्रोवर्सी भी है, बट हाँ मैलथस जो पॉपुलेशन की थ्योरी है कहता है epidemics, natural calamities and war are known as what. पहला कहता है पॉजिटिव चेक, दूसरा कहता है प्रिवेंटिव चेक, तीसरा कहता है पॉलिसी चेक और डी ऑप्शन है ऑल द अबव। हाँ जी, करेक्ट ऑप्शन बताओ आप मेरे को बच्चे, क्या कहता है अकॉर्डिंग टू सी ए स्टूडेंट। मैंने आना आपको पहले भी बहुत बार बताया, जब भी क्वेश्चन थ्योरी पे आई, जब भी क्वेश्चन थ्योरी पे आई अपना दिमाग नहीं लगाना, अपना दिमाग नहीं लगाना कि आप सोचो कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा अपना दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना। जैसे मैं पहले भी एक बार, जैसे मैं बात कर रही थी डाल्टन थ्योरी पे हमने क्वेश्चन किया था, ठीक है, रदरफोर्ड पे क्वेश्चन किया, बोहर मॉडल पे क्वेश्चन किया, तब भी मैं आपको ये बात बता रही थी जब भी थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो जो उसकी थ्योरी के अंदर लिखा है वही सही है, आप अपनी तरफ से कुछ भी उस थ्योरी के अंदर ऐड नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि उसकी थ्योरी में लिखा है पॉजिटिव, आपको नहीं पॉजिटिव तो बिल्कुल नहीं हो सकता, आपके नज़रिए से वो गलत है और आप उस क्वेश्चन को गलत कर दो, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। जो उसकी थ्योरी में दी है according to give your answer. अब आंसर करो, इसका आंसर है स्टूडेंट पॉजिटिव चेक। क्या है ये? एक पॉजिटिव चेक है according to Malthus population theory. Epidemics और नेचुरल कैलेमिटी और वॉर जो, जो है वो क्या है, एक पॉजिटिव चेक है। क्लियर है स्टूडेंट ये बात आपको? तो 98 नंबर क्वेश्चन कीजिए अटेम्प्ट। कहता है with reference to the memorandum of understanding sign by the Punjab government with the Indian Oil Corporation in January 2018, consider the following statement. जनवरी 2018 का करंट अफेयर का कवर है स्टूडेंट, ये उस टाइम की करंट न्यूज़ है। कोई डील साइन हुई है बिटवीन पंजाब गवर्नमेंट और हमारी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के बीच में, उस पर क्वेश्चन है स्टूडेंट। हाँ जी, तो क्वेश्चन बताओ। पहला कहता ऑप्शन कहता है, कहता है it aims to find sustainable solution to paddy straw burning. कहता है पहले तो यही है कि पैडी स्ट्रॉ बर्निंग का जो सोल्यूशन है उसका एक सस्टेनेबल सोल्यूशन निकाला जाए। दूसरा कहता है it aims to initially establish 50 plants with the total investment of 5000 crore. तीसरा कहता है the plants will convert biomass to compress biogas and bio C N G. Fourth option कहता है, कहता है there will be supply of compressed biogas and C N G to other state also. अब आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, कीजिए बच्चे।
तो करेक्ट ऑप्शन बताइए इसका क्या होगा। तो सिंपल स्टूडेंट फैक्ट क्वेश्चन है, फैक्चुअल है, और इस टाइम पे इतना रेलिवेंट भी नहीं। इसका करेक्ट ऑप्शन डी था स्टूडेंट उस टाइम, डी वन थ्री फोर क्या था देखते हैं। देखो कहता है it aims to find sustainable solution to the paddy straw burning, बिल्कुल ये इसका यू नो था, ठीक है जी, ये इसका था। दूसरा it aims to initially establish fifty plants with total investment five thousand crore. आप डेटा देखिए बच्चे, फाइव थाउजेंड करोड़, पता है कितना बड़ा अमाउंट होता है। एक्सट्रीम स्टेटमेंट है तो गलत है। The plant will convert biogas to compress biogas and bio, बिल्कुल सही statement. D option there will be supply of compressed gas, biogas and CNG to other state, ये भी स्टेटमेंट सही है स्टूडेंट। तो आपके पास जो करेक्ट ऑप्शन बनता है that is our D one three and four. Ninety nine number question की, नाइन्टी नाइन नंबर कीजिए। कहता है which of the following was the latest member of the group of advanced industrialise nations transforming G seven to G eight. G seven आपको पता होना चाहिए, जी सेवन वो कंट्रीज हैं स्टूडेंट जो बहुत ही advance countries, advance developed countries हैं, कनाडा, अमेरिका, फ्रांस, ठीक है, यूके, उन कंट्रीज़ का ये ग्रुप है स्टूडेंट। तो इसमें फ़िलहाल जिसको ऐड किया गया है that is our Russia, Russia के ऐड किया गया, बट अभी फ़िलहाल रशिया को फिर से निकाल दिया उन्होंने, ठीक है, अभी ये जी सेवन ही है, ठीक है, क्लियर है जी, ओके। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन इस टॉपिक का स्टूडेंट, हमारे इस पेपर का, पढ़िए स्टूडेंट, अटेम्प्ट कीजिए। कहता है इतनी मार पई कुरलाने तन की दर्द न आए, ठीक है, was written by Guru Nanak Dev ji after the invasion by what. कहता है इतनी मार पई, कहता लोगों में इतनी मार पड़ी लोगों को कि तन की दर्द ना आए, मतलब कि दर्द आना ही बंद हो गया, ठीक है, इतना ज़्यादा मतलब वॉयलेंस हुआ, ठीक है। ये गुरु नानक देव जी लिखते हैं after the invasion by what, ठीक है। कहता है इतनी मार पई कुरलाने, बहुत ज़्यादा मार पड़ी और बहुत लोगों में कुरलाने की, चीखने की आवाज़ें आ रही थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा वॉयलेंस हुआ, इतना वॉयलेंस हुआ कि तैन की दर्द ना आए, ठीक है, दर्द ही नहीं सुन रहा था, ठीक है। I think so कि इस लाइन का यही मतलब है, ठीक है। फिर भी अगर मेरे से कोई मिस्टेक हो गई है इसको प्रोनाउंस करने में, then I am really sorry student, ठीक है, ओके, ठीक है। किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स यहाँ पे हर्ट नहीं होने चाहिए, बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, ठीक है, ओके। तो गुरु नानक देव जी ने after the invasion of what, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा स्टूडेंट हमारे बाबर, याद रखिए स्टूडेंट, ये बहुत बार क्वेश्चन आया है कि कौन से ऐसे सेंट थे जो कंटेम्परेरी थे बाबर के, then answer is Guru Nanak Dev ji. ठीक है, ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन था हमारे बाबर। ओके स्टूडेंट, ठीक है जी, ठीक है। इसी के साथ स्टूडेंट हमारा ये सेशन यहाँ पे ओवर होता है स्टूडेंट, और आई आई होप कि आपको ये सेशंस बहुत ज़्यादा हेल्प रहे, हेल्पफुल रहे होंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट पेपर हमारा लास्ट पेपर होगा जो अभी रिसेंटली हुआ था हमारा, रिसेंटली नहीं तो खैर काफ़ी टाइम हो गया। ठीक है, 2021 का पेपर हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट सेशन में। ठीक है स्टूडेंट, ओके जी, ओके। इसी के साथ हमारा न्यू सेशन भी स्टार्ट हो गया, बैच भी स्टार्ट हो गया for the punjab civil services, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं स्टूडेंट। इसमें आपको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में आपको कोर्स, अ, अ, क्लासेस अवेलेबल रहेंगी। ठीक है, ओके जी, ठीक है, okay students, thank you, thank you so much, have a nice day.